Hello my lovely student, this is Mansi, welcome back to the channel. So हम यहाँ पे अप्रोचेस स्टार्ट कर रही थी, तीन अप्रोचेस थी। पहली थी हमारी क्रॉप वैरायटी को लेके, वो कंप्लीट कर ली। दूसरी थी हमारी क्रॉप प्रोडक्शन, वो लास्ट सेशन में कंप्लीट हो गया। अब हम स्टार्ट करेंगे Crop Protection Improvement. अब क्रॉप की प्रोटेक्शन में क्या क्या चीजें आती है वो देख लेते हैं। So to protect crop, crop against diseases caused organisms and other harming factors is called crop protection. तो जो, जो हमारी क्रॉप्स है उस पर कोई डिजीज लग गई या और कोई चीज की वजह से वो खराब हो रहा है तो उसको कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं उसकी यहाँ पे हम बात करेंगे। Now method use to control the problem. Method क्या क्या मेथड यूज होते हैं इस प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए? पहला है pest control during growth. Growth के टाइम में पेस्ट कंट्रोल करना एंड स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स। जब वो पूरी ग्रो हो गई, आपको यील्ड मिल गया, हो गया आपके पास क्रॉप, उसकी स्टोरेज ऐसी करना कि आप वो खराब उस स्टोरेज स्टेज में एटलीस्ट ना हो, ठीक है। तो अब एक एक करके डिस्कस करेंगे। पहला है पेस्ट कंट्रोल ड्यूरिंग ग्रोथ। अब अच्छा, पेस्ट क्या होता है? Pest is any destructive organism which can destroy और हार्म क्रॉप्स और प्रोडक्ट्स ऑब्टेन फ्रॉम देम। तो पेस्ट में वो सभी चीजें आ गई जिसकी वजह से हमारी क्रॉप्स खराब होती है। जैसे कि यहाँ पे देखो टाइप ऑफ पेस्ट में हम पढ़ेंगे वीड्स हो गया, इंसेक्ट्स हो गई और डिजीजेस हो गई। तो ये तीनों चीजें हम यहाँ पे कवर करेंगे। वीड्स क्या होता है, उसको कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं, इंसेक्ट्स क्या होता है, उनसे कैसे बचा सकते हैं क्रॉप को, और डिजीजेस क्या होता है, उससे कैसे बचा सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले वीड्स से। सो वीड्स क्या होता है? So along with crops sometimes some other plants also grow up which are not needed. अब जैसे आपको एक यहाँ पे कुछ ग्रो कर रहे हो, उसके साथ ही देख रहे हो यहाँ पे छोटे-छोटे से प्लांट्स ग्रो होने लग गए। ये ग्रो नहीं किया, ये नेचुरली ग्रो होने लग गए। अब यहाँ पे दिक्कत क्या है, ये क्या करते हैं, चाहिए तो नहीं है, किसी काम की तो नहीं है, लेकिन उस सॉइल के जो न्यूट्रिएंट्स है जो हमारे प्लांट को चाहिए, क्रॉप को चाहिए, वो तो ये यूटिलाइज कर रहे, तो वेस्ट हो रहा है ना हमारा। सो ये वीड्स की वजह से भी हमारी क्रॉप खराब हो जाती है। These are called weeds. Weeds can affect the crop as they utilize the nutrients from the soil that are meant to be used by the crops. भाई क्रॉप्स के लिए थे वो न्यूट्रिएंट्स, वीड्स ने सारे कर लिए, हमारे किसी काम के हैं नहीं। सो ये हो गया वीड्स। अब इससे बचेंगे कैसे? सो वीड कंट्रोल मेथड। अब वीड को कंट्रोल कैसे किया जाएगा, क्या मेथड है? पहला तो है जी वीडीसाइड्स, बेसिकली मेडिसिन होगी वीड्स की, are sprayed on the field that can kill them as they do not harm any crop. So weedicide जब आप करते हो ना तो वो क्रॉप्स को कोई हार्म नहीं करते, लेकिन जो वीड्स हैं उनको किल कर देते। तो ये स्प्रे, स्प्रे किया जाता है पहला चीज। Then weeds can be uprooted manually by the farmers. तो अगर अगर जैसे ज्यादा बड़ा फील्ड नहीं है और मैनुअली उसको उखाड़ा जा सकता है तो वो फार्मर मैन्युअली भी कर देता है। Then using different methods of cropping suggest crop rotation and intercropping also reduce the chance of growing weeds. जब हम यहाँ यहीं पे जब फार्मर क्रॉप रोटेशन करता रहता है या क्रॉपिंग पैटर्न जो हमारे अलग है, इंटरनल क्रॉप इंटरक्रॉपिंग है मेथड है, उसको यूज करता है, तो ये ग्रोथ ऑफ वीड्स अपने आप ही कम हो जाती है। ठीक है जी, चलो नेक्स्ट देखते हैं।
अब नेक्स्ट है हमारा इंसेक्ट्स। अगेन पेस्ट की बात हो रही है, पेस्ट में पहला था वीड, दूसरा है insect. Several insects and pests can affect the crop in different ways. They can cut the part of the crop like fruit, leaves and अब भैया उसमें जैसे होता है ना, किसी क्रॉप में या किसी घर में छोटे से प्लांट में भी हमारा कीड़ा लग जाता है, वो क्या करता है पूरी लीफ को खा जाता है, है ना। सो, यहाँ पे भी सेम वही चीज है कि वो क्रॉप को खा जाता है, उस पर कीड़ा लग जाता है, आगे ग्रो नहीं होती फिर वो क्रॉप। इसको ऊपर करती हूँ मैं। Now they can get into the stem and root of the plants. अब वो प्लांट की स्टेम्स में घुस गए या रूट्स में घुस गए तो वो कंप्लीटली उस प्लांट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। They suck the cell sap of the plant and hence destroy them. Even जो उसका सेल सैप होता है, बेसिकली अगर आप प्लांट का सेल ही खत्म कर दोगे तो वो कैसे फर्दर ग्रो करेगा। तो इंसेक्ट्स ये सब हार्म पहुंचा सकते हैं हमारी क्रॉप को। अब जी इसको कैसे कंट्रोल करेंगे, इसका कंट्रोल मेथड क्या है? पेस्टिसाइड्स एंड इंसेक्टिसाइड्स। अब देखो नाम से वैसे वीडीसाइड्स था वीड की मेडिसिन, पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स मतलब इंसेक्ट्स और पेस्ट की मेडिसिन हो गई। Are sprayed on the field to kill the germs. तो इनको स्प्रे किया जाता है कि जर्म्स पहले ही खत्म हो जाए, कि वो इंसेक्ट्स बने ही ना और खराब करे ही ना। Then crop should be check timely to ensure safety against pest. तो क्रॉप्स को टाइमली खुद चेक करना पड़ता है, फार्मर को कोई कीड़ा तो नहीं लग गया उस पर, इसका ध्यान रखना पड़ता है। Usage of effective cropping method such as, ये तो बार बार आएगा कि नहीं आप क्रॉपिंग मेथड यूज करो उससे ये चीजें बच जाती है। Such as crop rotation ensures insect management in the field. So crop rotation हो रही है, पूरा वो खाली हो रहा है। अब देखो ना बेसिकली क्या है, अगर कोई चीज़ है, जैसे हम अभी डिजीजेस में भी पढ़ेंगे, एक जगह पे एक साल से एक घर पे एक पौधा भी है, अगर आप उसमें थोड़ा सा डिग नहीं करोगे, उसमें मेन्योर नहीं ऐड करोगे, कुछ भी नहीं करोगे, तो एक टाइम बाद उसमें कीड़ा लगना, उसमें फंगस आ जाना, वो हो जाएगा ना। लेकिन वहीं अगर फील्ड में क्रॉप रोटेशन हो रही है तो अपने आप फील्ड पूरा क्लियर हो रहा है, फिर उसमें लोग आ रहे हैं, फिर वो हो रहा है, सो वहाँ पे ये सब चांसेस कम हो जाते हैं। वीड्स का भी यही रीजन है और इसका भी यही रीजन है, इसलिए कम हो जाते हैं। और सेम रीजन होता है जो हमारा अब अगला है डिजीजेस, कि अगर बार बार क्रॉप रोटेशन वगैरह हो रही है तो डिजीजेस, फंगस वगैरह बनने के भी चांसेस कम हो जाते हैं। सो डिजीजेस में क्या आएगा, micro organism such as fungi, bacteria and viruses often attack the crop and affect them. So अब क्या करते हैं, अब ये जो हमारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जैसे क्रॉप में फंगस लग गई या उसमें बैक्टीरिया कोई ग्रो करने लग गया, सो ये सब क्या करते हैं, हमारी क्रॉप को अटैक करते हैं और खराब करते हैं। So these pathogens can be transmitted to the crop by soil, water और एयर। अब ये कैसे डिजीज लग सकते हैं, वाटर से, सॉइल से, एयर से, कहीं से भी ये डिजीज। हमें भी तो कोल्ड वोल्ड हो जाता है, हमें भी तो वायरस को अटैक कर जाता है, सो इसी तरीके से क्रॉप को भी कर जाता है। तो जी अब इसको कंट्रोल करने के क्या है, सो डिजीज मैनेजमेंट मेथड क्या है, Selecting the crop that suit the temperature and climatic condition of the place. So ऐसी क्रॉप को जैसे होता है ना, इस फील्ड में हम यही ग्रो करते हैं या इस सीजन में हम यही ग्रो करते हैं, क्योंकि आपको देखना है कि कोई ऐसा क्रॉप है जो डिजीज से ज़्यादा नहीं लड़ सकता और वो एक मॉइस्ट सॉइल में है, तो चांसेस है कि वहाँ पे उसमें फंगस लग ही जाएगी, ठीक है ना। तो पहले क्रॉप का सिलेक्शन ऐसे करना कि वो इस क्लाइमेट में, इस सॉइल में एडजस्ट कर पाएगा। देन है planting the seeds on the right time and in an environment that favours their growth. So seed को करेक्ट टाइम पे प्लांट करना, अगेन ऐसे एनवायरनमेंट में प्लांट करना जो उसकी ग्रोथ में हेल्प करे, ना कि उसके ग्रोथ को हैम्पर करे। Now using herbicides such as dicamba, I know बड़े अजीब वर्ड्स है, dicamba and glufosinate, ammonium and fertilizer such as ammonium nitrate, potassium sulphate. So ये सब हमारे फर्टिलाइजर्स और हर्बिसाइड्स जिनके नेम दे रखे हैं, इनके यूज से भी डिजीजेस अपने आप खत्म हो जाती है, माइक्रोब्स वगैरह अटैक नहीं कर पाते, ठीक है जी। सो इसके साथ हमारा ये टॉपिक जो पेस्ट वाला था वो खत्म हो गया। अभी हमने क्या स्टार्ट किया था दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ। हमने अपनी थर्ड अप्रोच स्टार्ट करी थी जिसमें हम प्रोटेक्शन की बात कर रहे थे, जिसमें सबसे पहले हमने पेस्ट की बात करी, उसमें तीन चीजें थी वो डिस्कस करी। एंड अब सेकंड हम डिस्कस करें स्टोरेज। अभी तक जो हम बात कर रहे थे वो क्या था, ग्रोथ के ध्यान, ग्रोथ जब कर रहा है प्लांट, क्रॉप्स जब उग रही हैं तब आप वीड से कैसे बचाओगे, तब आप इंसेक्ट से कैसे बचाओगे, डिजीजेस से कैसे बचाओगे, तब की बात। अब हम आगे हैं स्टोरेज के ऊपर कि अब आपको क्रॉप मिल गई है, उसको स्टोर ऐसे करो। ऐसा तो नहीं है भाई जितनी क्रॉप हुई सारी इसी बार में यूज हो जाती है, उसको स्टोर भी तो करना पड़ता है। So for getting seasonal food throughout the year they are stored in safe storage. अब जैसे वीट है, बेसिक, सबसे बेसिक ले रही हूँ, बाकी चीज़ों में चलो हम कॉम्प्रोमाइज़ कर देंगे। आटा आपको थ्रू आउट द ईयर चाहिए, लेकिन अगर वो ग्रो किसी स्पेसिफिक पीरियड में ही हो रहा है कि हम यहाँ पे रेनी सीजन में ही उसको सिर्फ ग्रो कर रहे हैं, अब वहां पे उसको स्टोर करना जरूरी है क्योंकि सप्लाई उसको थ्रू आउट द ईयर करना है, ठीक है ना। But during storage of grain they can be destroyed and wasted by various mean. अब यहाँ पे क्या होता है, स्टोरेज के टाइम पे आपने मिल गई, आपको यील्ड आपने कर लिया, लेकिन स्टोरेज के टाइम में वो खराब हो गई, तब भी नुकसान है फार्मर का। सो, इसको अच्छा मैं ऊपर कर लेती हूँ। सो, देखो जरा अब क्या क्या प्रॉब्लम्स आती है। बायोटिक प्रॉब्लम क्या है, due to living organism like insects, bird, millets, bacteria, fungus. अब स्टोरेज के टाइम पे भी तो ये चीजें तंग कर सकती हैं कि स्टोर करके रखी हुई थी उसमें कीड़ा लग गया या उसमें फंगस लग गई, उसमें कोई डिजीज लग गई, तो यहाँ पे ये दिक्कत भी है। देन एबायोटिक प्रॉब्लम्स क्या है, due to non living factors such as moisture, inappropriate temperature, या these factors affect quality, degradation, loss in weight, change in colour, poor. जैसे होता है ना कोई चीज़ रख दी उसका कलर खराब हो गया कुछ टाइम बाद, या अगर उसमें मॉइस्चर जैसे, अम, आटा जैसी चीज़ है उसमें ज़्यादा मॉइस्चर पड़ गया, उसमें स्मेल आने लग जाएगी, तो भी वो वेस्ट है, है ना। तो ऐसी बड़ी सारी चीज़ें ये हमारे बायोटिक और एबायोटिक फैक्टर्स है जो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं at the time of storage. तो इसके लिए क्या करा जाएगा, How to prevent storage loss, कि स्टोरेज में लॉस ना हो, तो उसमें हमारा पहला पॉइंट है drying. The food grain should be properly dried in the sun. So उनको प्रॉपरली अच्छे से अगर सुखा के रखा जाएगा तो उसमें अगेन फंगस लगने के, चीज़ें, डिजीजेज लगने के चांसेस कम हो जाएंगे। तो पहला हमारा हो गया उसको अच्छे से ड्राई करना। सेकेंड है मेंटेनेंस ऑफ हाइजीन। अब जहां पे भी आप उसको रख रहे हो वहां पे प्रॉपर हाइजीन मेंटेन होना चाहिए। The grains must not contain insects, मतलब ऐसा नहीं होता कि उस ग्रे जो आप ग्रेन छाट रहे हो उसमें ऑलरेडी छोटे छोटे कीड़े हैं, वो भी चलो जी साथ साथ छटके जा रहे हैं। The godown should be cleaned well, the cracks in the roof and on the wall and floor should be sealed completely. अब आपने एक जगह पे स्टोर कर रखा है, लेकिन जी वहां पे जो डोर्स है, वॉल्स है, उसमें क्रैक्स है, तो कीड़े वीड़े तो चल के आ ही जाएंगे ना वहां पे, तो उसके स्टोरेज के टाइम हाइजीन का बहुत ज्यादा ध्यान रखना चाहिए। सेकेंड हो गया। थर्ड है fumigation. Godowns and store should be properly sprayed with fumigants, specially the seed should be treated with insecticides and fungi. मतलब ये जो इंसेक्टिसाइड फंगिसाइड बेसिकली कि ऐसी चीजों से स्प्रे करना कि इंसेक्ट्स ना लगे, फंगस ना लगे, ठीक है ना। सॉरी, आगे देखते हैं। देन है storage devices. Cleaned and dried grain should be stored in gunny, gunny bags और अदर प्रॉपर बैग्स। तो उनको जिस आप जिस बैग में स्टोर करो, गनी बैग्स बेसिकली उन स्पेशली उसी के लिए होते हैं जिससे वो उसको ड्राई चीज को फिर ड्राई रखेगा, मॉइस्चर उसमें नहीं आने देगा, तो ऐसी चीजों में उसको स्टोर करना, ठीक है। सो इसी के साथ हमारी तीनों अप्रोचेज होती हैं खत्म। लास्ट टॉपिक इस चैप्टर का जो कि है एनिमल हस्बेंड्री, ये हम स्टार्ट करेंगे but in the next video. So I see you all in the next video. Till then take care and bye bye.